हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सरस्वती और सरस्वती के Saras Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज बहुत हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनाने जा रही हूँ, जो दलिया है। और दलिया बहुत ही मतलब अच्छा होता है, सुबह नाश्ता में लीजिए, कभी भी आप लीजिए इसे, तो हर मायने में बहुत अच्छा है, बड़े बच्चों को सभी को पसंद आते हैं। और इसके लिए ले रही हूँ ये हमारी आधी कटोरी दलिया है। आधी कटोरी का मतलब ये सौ ग्राम हमारी दलिया है। तो इसे थोड़ी सी हम भून लेंगे, क्योंकि भुनना बहुत इम्पोर्टेंट होता है। भुनने से जानते हैं इसका स्वाद डबल हो जाता है। ऐसे थोड़ा जब हम बनाते हैं ना, बिना धुले, बिना इसको भुने बिना जब बनाते हैं तो ऐसे थोड़ा सा लजीज होता है, तो मज़ा नहीं आता है खाने में। और इससे जब हम थोड़ा भून लेते हैं तो ये बिल्कुल खिला खिला सा दलिया और बहुत टेस्टी होता है। तो दलिया जब हम बनाते हैं इसमें बहुत अच्छा सौंधापन आ जाता है। तो ज़रूर मैं आपको कहूँगी जब भी आप दलिया बना रहे हैं तो थोड़ी सी भून लीजिए, भून के इसको धुलिए। और सब्जियों में ले रही हूँ शिमला मिर्च, गाजर और एक टमाटर और एक आलू, सारे एक ही हैं, एक गाजर एक टमाटर। तो गैस पे रख दिया है कुकर, इसमें डाल रहे हैं दो डेढ़ चम्मच घी, जीरा एक चौथाई चम्मच, हींग थोड़ी सी, और डाल देंगे प्याज, लहसुन, हरी मिर्च। तो चार पांच कलियाँ लहसुन हमने ली और तीन हरी मिर्च काट के ले लिए। अब हम इसमें थोड़ा सा प्याज गुलाबी होते ही हम डाल देंगे सभी सब्जियाँ। तो इन सभी को मैं साथ साथ थोड़ी सी भून लूँगी। सब्जियाँ हम भून के बनाते हैं तो बहुत अच्छा हमारा दलिया बन के तैयार होता है, स्वाद बदल जाता है। तो इस तरह कोई भी मसाला हमने नहीं डाला है, प्याज गुलाबी होते ही हमने इसमें सभी सब्जियाँ डाल दिया है। अब हम इसे दो मिनट तक ऐसे भूनेंगे। दो मिनट हो चुके हैं। अब डालेंगे हल्दी पाउडर और थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और दलिया धुल के हमने डाल दिया। भुनने के बाद ही दलिया धुले थे, पहले नहीं धुलना है वरना भुनने में कैसे भुनाएगा धुला हुआ। तो इस तरह से मैं उलट पुलट करके इसे चला दूंगी एक बार, और इसके बाद इसमें हम पानी डालेंगे। तो जैसे हमारा दलिया आधी कटोरी है तो इसमें कम से कम आप ढाई कटोरी पानी डालिएगा, तभी हमारी दलिया अच्छे से बन के तैयार होगी। नमक स्वाद अनुसार डाल देते हैं और डाल दिया हमने पानी। ऐसे थोड़ा सा अच्छे से मिला देंगे पानी डालने के बाद। अब हम ढक्कन लगा देते हैं कुकर का, तो ये कम से कम तीन सीटी आएगा। बहुत अच्छी कुकर है तो दो सीटी में ही हो जाता है, बट तीन सीटी हमारे आ चुके हैं और हमने गैस बंद कर दिया था और गैस निकल गए हैं कुकर के। आप कुकर का ढक्कन हटाएंगे और देखिए हमारी अच्छी सी दलिया बन के तैयार हुआ है।
बिल्कुल दिक्कत नहीं हुई। थोड़ी सी डाल देंगे धनिया की पत्ती। फ्रेश बहुत अच्छे होते हैं, सुबह नाश्ता में बना के दे दीजिए, ये बहुत हेल्दी होती है। मतलब सभी को पता है कि दलिया बहुत हेल्दी होता है, बस कई लोग ये बोलते हैं कि मुझे पसंद नहीं है। तो भाई आप तरीके से बनाओगे सौ परसेंट आपको पसंद आएगा। मैं, मैंने मतलब अपने ही घर में कई लोग बोलते थे कि नहीं पसंद है, लेकिन अब बनाती हूँ तो वही लोग मांग मांग के खाते हैं कि मतलब अब मुझे ज़्यादा बनाने पड़ने पड़ते हैं। तो ये देखिए हमने प्लेटिंग कर दी है, थोड़ी सी मैं धनिया की पत्ती से सजा दूँगी। और ये देखिए हमारी दलिया टेस्टी बन के तैयार। फ्रेंड्स, आज की रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरे तरीके की दलिया आपको कैसी लगी।